भोग शब्द के पीछे होता है भोगना भोगना का मतलब किसी वस्तु को भोग लेना तो हम जो भोग धरते हैं, भोगने के लिए धरते हैं वे ठाकुर जी आप इसे भोग लो भोगने का लो पूरी अच्छी तरह है चखना और भोगना में फरक होता है एक बोजन चखना होता है बोजन भोगना होता है जो बोजन भोगता है न उसकी थाली भी नहीं बता सकती कि क्या क्या खाया गया था खुश्बू भी नहीं रहती मारा चाट ले हमारे परदादा गुरुजी प्रसाद के बाद जल डालकर पात्र में गुमा गुमा के वो भी पी जाते अब बता इसमें क्या पाया बता बोग ना तो उसी को कहते थाली बल्कूल सपा चट पता ही नहीं क्या करें लो नात पाऊ नात पाऊ नात पाऊ नात पाऊ नात पाऊ उसके नहीं तुम्हारे पिता जी छूप रहे हैं मैं कैसे पाऊं उनके सामने दोड़े ना पा सकता हूँ कभी तो उन्हें खाता भगवान देखा है नाम देख बोले मैंने तो बोलता भी नहीं देखा था मैं तो देखा ही नहीं था और फिर जब प्रसाथ पाया तो पिता ही शरनागती में गिर गए